नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Vishwamitra Online Education में। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं Niti Aayog द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स रिपोर्ट 2020-21 के बारे में, और साथ ही हम देखेंगे 2018 से 2021 तक आकांक्षी जिलों के लिए जारी रैंकिंग रिपोर्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। 20 जनवरी 2021 को Niti Aayog द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में देश के सबसे नवाचारी इनोवेटिव प्रमुख राज्य के रूप में निम्न में से किस राज्य ने अपना स्थान बरकरार रखा है? कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु या बिहार? जो जो पहले स्थान पर जो राज्य है वो है कर्नाटक। कर्नाटक अपना स्थान बरकरार रखे हुए है 42.5 पॉइंट के साथ, यह पहले स्थान पर है, जबकि दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र है और तीसरे पे तमिलनाडु और चौथे नंबर पर जो राज्य है वो है बिहार। तो इसका आंसर जो है वो है कर्नाटक। 20 जनवरी 2021 को Niti Aayog द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में देश के उत्तर पूर्वी पहाड़ी राज्यों में निम्न में से कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मणिपुर या सिक्किम? तो इसका जो सही आंसर है वो है हिमाचल प्रदेश, जो कि 25.06 पॉइंट के साथ पहले स्थान पर है, जबकि उत्तराखंड का स्थान दूसरा है, मणिपुर तीसरे स्थान पर और सिक्किम जो है वो चौथे स्थान पर है। 20 जनवरी 2021 को Niti Aayog द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में देश के उत्तर पूर्व पहाड़ी राज्यों में अंतिम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो अंतिम स्थान पर जो राज्य है वो है मेघालय। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, जो कि 12.15 पॉइंट के साथ अंतिम स्थान पर है। 20 जनवरी 2021 को Niti Aayog द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में देश के केंद्र शासित राज्यों में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा दिल्ली, जो कि 46.60 पॉइंट के साथ पहले स्थान पर है, जबकि दूसरे स्थान पर चंडीगढ़ है, तीसरे स्थान पर जो राज्य है वो है दमन और दीव और चौथे नंबर पे है पुदुचेरी। और केंद्र शासित शहरी राज्यों में जो अंतिम स्थान पर है वो है लक्षद्वीप। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। लक्षद्वीप जो है वो 11.71 पॉइंट के साथ अंतिम स्थान पर है, केंद्र शासित और शहरी राज्यों में अंतिम स्थान पर। 20 जनवरी 2021 को Niti Aayog द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान रहा है? सात, सातवां, तेरहवां, इक्कीसवां या अट्ठाईसवां? तो जो 2020 इंडेक्स में जो मध्य प्रदेश को स्थान मिला है वो मिला है तेरहवां स्थान, जबकि 2019 की जो रिपोर्ट थी उसमें मध्य प्रदेश चौदहवें स्थान पर था। तो इसके अनुसार जो जो 2020 में रिपोर्ट आई है उसमें तेरहवें स्थान पर मध्य प्रदेश है।
तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी तेरह। भारत इनोवेशन इंडेक्स 2020 के तहत राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को उनके प्रदर्शन की तुलना करने के लिए निम्न में से किसमें विभाजित किया गया है? सत्रह प्रमुख राज्यों में, दस उत्तर पूर्व और पहाड़ी राज्यों में, नौ शहरी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में, या उपरोक्त सभी में। तो इसका जो सही आंसर है वो है उपरोक्त सभी में। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 के तहत राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को किन व्यापक श्रेणियों में स्थान दिया गया है? उत्पादन, शासन, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 के तहत राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को उपरोक्त दोनों ही श्रेणियों में स्थान दिया गया है, उत्पादन और शासन। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, उपरोक्त दोनों। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 के तहत पाँच समर्थक स्तंभ जो राज्य और अर्थव्यवस्था के तत्वों को दर्शाते हैं एवं नवाचार परिवेश के लिए इनपुट निवेश के तौर पर कार्य करते हैं, उनमें निम्नलिखित में से सम्मिलित हैं। मानव पूंजी एवं निवेश, ज्ञान एवं बिजनेस एनवायरनमेंट, सुरक्षा और कानूनी परिवेश या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। इसके अंतर्गत मानव पूंजी एवं निवेश, ज्ञान एवं बिजनेस एनवायरनमेंट और सुरक्षा और कानूनी परिवेश, ये सभी इसमें सम्मिलित हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 के तहत दो प्रदर्शन स्तंभ जो पिछले वर्ष के प्रदर्शन को दर्शाते हैं में कौन सा सम्मिलित हैं? ज्ञान सृजन, ज्ञान प्रसार, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है उपरोक्त दोनों, ज्ञान सृजन और ज्ञान प्रसार दोनों ही इसमें सम्मिलित हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में ढांचे में 26 संकेतक शामिल हैं, जिनमें और शामिल हैं छत्तीस संकेतक, बत्तीस संकेतक, हार्ड डाटा और चार समग्र संकेतक या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है छत्तीस संकेतक, जिसमें हार्ड डाटा के बत्तीस संकेतक शामिल हैं और चार समग्र संकेतक शामिल हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है छत्तीस संकेतक।
ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत का जो प्रदर्शन रहा है वो देख लेते हैं। वर्ष 2015 में जी आई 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 रैंक जो इसकी थी वो थी इक्यासी और कुल इसमें जो शामिल देश थे वो थे 141। वर्ष 2016 में जो थे वो रैंकिंग इसकी थी छाछठ और इसमें 128 देश शामिल थे। 2017 जो वर्ष था उसमें साठवीं रैंक पे आया था भारत और 127 इसमें देश शामिल थे। 2018 के अनुसार सत्तावनवीं रैंक पाई थी भारत ने और 126 देश इसमें शामिल थे। 2019 में बावनवीं रैंक पे आया था और एक सौ उनतीस देश इसमें शामिल थे। जबकि 2020 की जो रैंकिंग आई है वो है 48 और इसमें 131 देश शामिल थे। तो 2020 में 48वीं रैंक पे भारत ने अपना प्रदर्शन जारी रखा है। अगला प्रश्न देखते हैं, आकांक्षी जिलों के लिए पहली डेटा डेल्टा रैंकिंग किस वर्ष जारी की गई थी? जनवरी 2018 में, जून 2018 में, जनवरी 2019 में या फिर जनवरी 2020 में? तो आकांक्षी जिलों की जो पहली लिस्ट डेल्टा लिस्ट जारी की गई थी वो की गई थी जून 2018 में। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा, जून 2018। आकांक्षी जिलों के लिए रैंकिंग कितने समय के अंतराल पर जारी की जाती है? तो यह प्रति माह, प्रति तीन माह, प्रति छः माह या प्रति वर्ष। तो पहले ये प्रति तीन चार माह में जारी की जा रही थी, लेकिन अभी प्रत्येक माह में जारी की जा रही है। तो इसका जो सही आंसर है वो है प्रति माह। आकांक्षी जिलों के लिए रैंकिंग जिन छह क्षेत्रों की प्रगति को ध्यान में रखकर की जाती है उसमें निम्नलिखित में से कौन से शामिल हैं? विकासात्मक क्षेत्र स्वास्थ्य एवं पोषण, शिक्षा, कृषि एवं जल संसाधन, वित्तीय समावेशन, कौशल विकास एवं बुनियादी ढांचा विकास या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है उपरोक्त सभी। आकांक्षी जिलों के लिए रैंकिंग में जिन छह क्षेत्रों की प्रगति को ध्यान में रखा जाता है उसमें विकासात्मक क्षेत्र स्वास्थ्य एवं पोषण का ध्यान रखा जाता है, साथ ही शिक्षा, कृषि एवं जल संसाधन, वित्तीय समावेशन, कौशल विकास एवं बुनियादी ढांचा विकास को भी इसमें स्थान दिया गया है। तो इस प्रश्न का जो आंसर होगा वो होगा उपरोक्त सभी। आकांक्षी जिलों के लिए रैंकिंग में Niti Aayog के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सही है? स्वास्थ्य और शिक्षा का रैंकिंग पर वेटेज तीस फीसदी है, कृषि का विकास बीस एवं फाइनेंशियल इंक्लूजन का पाँच फीसदी है, स्किल डेवलपमेंट का पाँच परसेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर का दस फीसदी है या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है उपरोक्त सभी। ये सारे ही कथन Niti Aayog के अनुसार सत्य हैं। तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी।
आकांक्षी जिलों के लिए रैंकिंग में Niti Aayog ने 2018 में सबसे पिछड़े 101 जिलों की लिस्ट में मध्य प्रदेश के कितने जिलों को शामिल किया है? चार जिलों को, आठ जिलों को, बारह जिलों को या सोलह जिलों को? तो मध्य प्रदेश के जो ज़िले हैं वो शामिल हैं आठ ज़िले। एक सौ एक जिलों में से मध्य प्रदेश के आठ ज़िले शामिल हैं। आकांक्षी जिलों के लिए रैंकिंग में Niti Aayog ने 2018 में सबसे पिछड़े 101 जिलों की लिस्ट में मध्य प्रदेश के आठ जिलों को शामिल किया है। वह जिले निम्न में से कौन से हैं? सिंगरौली, बड़वानी एवं गुना, विदिशा, खंडवा एवं छतरपुर, दमोह एवं राजगढ़ या उपरोक्त सभी। तो जो मध्य प्रदेश के आठ जिले शामिल हैं वो सभी जिले जो ऑप्शन में दिए हैं वो सभी हैं, जिसमें सिंगरौली, बड़वानी एवं गुना, विदिशा, खंडवा एवं छतरपुर, दमोह एवं राजगढ़ इसमें शामिल हैं। तो इस प्रश्न का जो आंसर है वो है उपरोक्त सभी। आकांक्षी जिलों की फरवरी से जून 2020 की अवधि में हुए कार्य के आधार पर जारी की गई लिस्ट में निम्न में से कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा है? छत्तीसगढ़ का बीजापुर, मेघालय का रिभोई, उत्तर प्रदेश का बहराइच या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है छत्तीसगढ़ का बीजापुर, जो कि प्रथम स्थान पर रहा है, जबकि दूसरे स्थान पर मेघालय का रिभोई और तीसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश का बहराइच रहा है। तो इसका जो आंसर है वो है प्रथम स्थान पर छत्तीसगढ़ का बीजापुर, जो कि फरवरी से जून तक की अवधि में प्रथम स्थान पर रहा है। आकांक्षी जिलों की अक्टूबर 2020 की लिस्ट में निम्न में से कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा है? मिजोरम का मामित, बिहार का बांका, ओडिशा का ढेंकानाल या मध्य प्रदेश का गुना। तो इसका जो सही आंसर है वो है मिजोरम का मामित, जो कि प्रथम स्थान पर रहा है अक्टूबर 2020 की आकांक्षी जिलों की लिस्ट में। और द्वितीय नंबर पर जो रहा है वो बिहार का बांका, तीसरा स्थान जिसने प्राप्त किया है वो ओडिशा का ढेंकानाल और चौथे स्थान पर रहा है मध्य प्रदेश का गुना। तो इसका आंसर जो है वो है मिजोरम का मामित, अक्टूबर 2020 की लिस्ट में प्रथम स्थान पर रहा है। आकांक्षी जिलों की नवंबर 2020 की लिस्ट में प्रथम स्थान पर कौन सा जिला रहा है? झारखंड का रामगढ़, कर्नाटक का यादगीर, महाराष्ट्र का गढ़चिरौली या झारखंड का दुमका। तो प्रथम स्थान जो प्राप्त किया है नवंबर 2020 की लिस्ट में वो है झारखंड का रामगढ़ और दूसरा स्थान पर रहा है कर्नाटक का यादगीर, तृतीय स्थान पर महाराष्ट्र का गढ़चिरौली और चौथे स्थान पर रहा है झारखंड का ही दुमका। तो इसका जो आंसर है वो है पहले स्थान पर झारखंड का रामगढ़।
आकांक्षी जिलों की अक्टूबर 2020 में जारी की गई लिस्ट में मध्य प्रदेश का गुना कौन से स्थान पर रहा है? प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ? तो मध्य प्रदेश का जो गुना जिला है वो चतुर्थ स्थान पर रहा है अक्टूबर 2020 की लिस्ट के अनुसार। तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन डी चतुर्थ। Niti Aayog के वर्तमान मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ कौन है? अरविंद सुब्रमण्यम, राजीव कुमार, अमिताभ कांत या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं वर्तमान में Niti Aayog के वो हैं अमिताभ कांत। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। Niti Aayog के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ अमिताभ कांत का जो कार्यकाल है वो कब तक पूर्ण होगा? 30 जून 2020, 30 जून 2021, 30 जून 2022 या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी 30 जून 2021, इसमें इनका कार्यकाल पूर्ण होगा। तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन बी 30 जून 2021। Niti Aayog की स्थापना निम्न में से किस वर्ष की गई थी? 1 जनवरी 2015, 1 जनवरी 2016, 1 जनवरी 2017 या इनमें से कोई नहीं। तो Niti Aayog की जो स्थापना की गई थी वो की गई थी 1 जनवरी 2015, वर्ष था 2015। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। Niti Aayog का जो प्रधान कार्यालय या मुख्यालय है वह निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? दिल्ली, मुंबई, इंदौर या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है दिल्ली। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। Niti Aayog का जो प्रधान कार्यालय है वो दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। निम्न में से कौन Niti Aayog का अध्यक्ष होता है? भारत का राष्ट्रपति, भारत का प्रधानमंत्री, राज्यसभा का सभापति या लोकसभा का सभापति। तो Niti Aayog का जो अध्यक्ष होता है वो होता है भारत का प्रधानमंत्री। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। Niti Aayog उपाध्यक्ष में निम्न में से किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? राष्ट्रपति द्वारा, प्रधानमंत्री द्वारा, राज्यसभा का सभापति या लोकसभा का सभापति के द्वारा। तो Niti Aayog के जो उपाध्यक्ष होते हैं उसकी नियुक्ति जो की जाती है वो की जाती है प्रधानमंत्री के द्वारा, भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा नियुक्ति की जाती है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी प्रधानमंत्री। Niti Aayog के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर मनमोहन सिंह, इंदिरा गांधी, नरेंद्र मोदी या इनमें से कोई नहीं। तो Niti Aayog के प्रथम अध्यक्ष जो थे वो नरेंद्र मोदी थे, भारत के प्रधानमंत्री। और वर्तमान में भी अभी जो Niti Aayog के अध्यक्ष हैं वो नरेंद्र मोदी जी ही हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा।
Niti Aayog के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर मनमोहन सिंह, अरविंद पनगड़िया, नरेंद्र मोदी या इनमें से कोई नहीं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, अरविंद पनगड़िया। Niti Aayog के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है? तो इसका जो सही आंसर है वो है doctor Rajiv Kumar. Option C इसका सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा Niti Aayog का कार्य है? निम्नलिखित कार्यों में से वह कौन सा कार्य है जो Niti Aayog का है? हमें निम्न ऑप्शन में से बताना है। राष्ट्रीय विकास प्राथमिकताओं और रणनीतियों की एक रणनीति विकसित करना, ज्ञान, नवाचार और उद्यमशीलता विकसित करने वाली प्रणाली अपनाना, सहकारी संघवाद को बढ़ावा देना या उपरोक्त सभी। तो Niti Aayog के जो कार्य हैं वो सभी हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। राष्ट्रीय विकास प्राथमिकताओं और रणनीतियों की एक रणनीति विकसित करना, ज्ञान, नवाचार और उद्यमशीलता विकसित करने वाली प्रणाली बनाना और संघकारी संघवाद को बढ़ावा देना, ये सभी Niti Aayog के कार्य हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस तिथि को एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम लॉन्च किया गया था? एक जनवरी 2018, तीन जनवरी 2018, पाँच जनवरी 2018 या सात जनवरी 2018। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, पाँच जनवरी 2018 को यह प्रोग्राम लॉन्च किया गया था। Niti Aayog द्वारा जारी सूचकांकों में निम्नलिखित में से कौन से सूचकांक शामिल हैं? S D G India index, India innovation index, ease of living and एवं कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट या उपरोक्त सभी। तो Niti Aayog द्वारा जो सूचकांक जारी किए जाते हैं उसमें ये उपरोक्त सभी शामिल हैं। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। Niti Aayog में केंद्रीय मंत्रिपरिषद से अधिकतम कितने पदेन सदस्यों की नियुक्ति प्रधानमंत्री द्वारा नामित किए जाने पर की जाती है? चार सदस्य, पाँच सदस्य, छह सदस्य या सात सदस्य। तो इसका जो सही आंसर है वो है चार सदस्य। Niti Aayog के वर्तमान पदेन सदस्यों में निम्नलिखित में से कौन कौन सम्मिलित हैं? राजनाथ सिंह रक्षा मंत्रालय से, अमित शाह जो हैं वो गृह मंत्रालय से, निर्मला सीतारमण जो हैं वित्त मंत्रालय से और नरेंद्र सिंह तोमर जो है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय से, या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है उपरोक्त सभी। यह सभी Niti Aayog के वर्तमान पदेन सदस्यों में शामिल हैं। ऑप्शन इसका सही आंसर होगा।
Niti Aayog के वर्तमान समय में पूर्णकालीन सदस्य में सम्मिलित हैं डॉक्टर विनोद पाल, लोक स्वास्थ्य विशेषज्ञ, विजय कुमार सारस्वत जो कि पूर्व डीआरडीओ सचिव हैं, रमेश चंद्र कृषि विशेषज्ञ हैं और यह उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है उपरोक्त सभी। यह सभी पूर्णकालीन सदस्य में शामिल हैं। Niti Aayog के वर्तमान समय में विशेष आमंत्रित सदस्यों में निम्न में से कौन-कौन सम्मिलित हैं? तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा देखते हैं। नितिन गडकरी जो सड़क एवं परिवहन मंत्री हैं, थावरचंद गहलोत केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री, पीयूष गोयल जो है रेल मंत्री, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री हैं, और राव इंद्रजीत सिंह जो कि राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार योजना मंत्रालय से हैं, या उपरोक्त सभी। तो Niti Aayog के वर्तमान समय में विशेष आमंत्रित सदस्यों में ये सभी सम्मिलित हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ई, उपरोक्त सभी। मध्य प्रदेश राज्य ने सरकार ने राज्य योजना आयोग का नाम बदलकर नया नाम क्या कर दिया है? राज्य Niti Aayog, मध्य प्रदेश राज्य योजना आयोग, राज्य नीति एवं योजना आयोग या उपरोक्त सभी। तो मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य योजना आयोग का जो नाम बदला है और उसकी जगह जो नया नाम दिया है वो है ऑप्शन सी, राज्य नीति एवं योजना आयोग। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। मध्य प्रदेश में राज्य योजना बोर्ड का गठन निम्न में से किस वर्ष किया गया था? चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तर, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ इकहत्तर, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर या चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिहत्तर। तो मध्य प्रदेश में राज्य योजना बोर्ड जो है उसका गठन किया गया था चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर में। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। राज्य योजना बोर्ड नाम इसको पहले दिया गया था गठन के समय चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर में। मध्य प्रदेश राज्य ने जो राज्य सरकार है उसने राज्य योजना बोर्ड को आयोग का दर्जा निम्नलिखित में से किस वर्ष प्रदान किया था? 21 सितंबर 2005 को, 21 सितंबर 2006 को, 21 सितंबर 2007 को या 21 सितंबर 2008 को। तो इसका जो सही आंसर है वो है 21 सितंबर 2007। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। 21 सितंबर 2007 में इसको राज्य योजना बोर्ड को आयोग का दर्जा मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया गया था। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जैसे ही हम कोई सा नया वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। धन्यवाद।